हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 हिंदी विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 21 से लेकर कार्यपत्रक 25 तक हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक 21 में हम व्यवहारिक व्याकरण, विशेषण शब्दों को पढ़कर समझना और वाक्यों में प्रयोग कर पाना सीखेंगे। तो बच्चों, विशेषण शब्द होते क्या हैं? बच्चों, वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, वे शब्द जो संज्ञा या फिर बच्चों सर्वनाम शब्दों की क्या करते हैं, विशेषता बताते हैं। ठीक है, वे शब्द जो या जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की क्या बताते हैं बच्चों, विशेषता बताते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें बच्चों, उन्हें हम विशेषण कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? विशेषण कहते हैं। ठीक है, देखो बच्चों, पहला प्रश्न, दिए गए वाक्यों में से विशेषता बताने वाले शब्दों को छांट कर लिखिए। पहला प्रश्न है, काला हिरण बहुत सुंदर है। तो बच्चों यहाँ पर हिरण की दो विशेषता होगी, एक तो वो काला है और दूसरा वो सुंदर है। तो विशेषण कितने हो गए? दो, काला और सुंदर। दूसरा बच्चों, हिमालय पर्वत बहुत ऊंचा है, तो इसकी विशेषता क्या होगी बच्चों कि वो ऊंचा है। इसकी विशेषता क्या होगी बच्चों? वो ऊंचा है, तो ऊंचा क्या हो गया? विशेषण। तीसरा, बाग में हरे भरे पेड़ पौधे हैं। कैसे पेड़ पौधे हैं? हरे भरे, तो हरे भरे क्या होगी? उनकी विशेषता होगी। चौथा, कक्षा में 30 बालक पढ़ रहे हैं। कितने बालक पढ़ रहे हैं? 30। तो 30 क्या हो गया? विशेषता होगी। यह गन्ना बहुत मीठा है, तो इसमें जो मीठा है वो क्या है? वो गन्ना की विशेषता है। सभा में कम लोग आए, तो विशेषता क्या है? कम, कि सभा के अंदर कम लोग उपस्थित हुए हैं। आगे, सारी घास गाय को खिला दो, तो जो घास है वो सारी की सारी गाय को खिलानी है, तो यहाँ पर सारी क्या है? विशेषण है। ठीक है, अगला प्रश्न संख्या 2, नीचे बॉक्स में दिए गए विशेषण शब्दों से वाक्य पूरे कीजिए। पहला है मीठा, अंधेरा, आगे, रंगीन, चौथा, ताजा और गुलाबी। ये आपके सामने शब्द दिए हुए हैं। देखो, पहला है यह आम बहुत मीठा है, तो यहाँ पर मीठा हो गया विशेषण। तो है गली में चौथा कमरा मेरा है। ठीक है, कमरे के भीतर क्या है बच्चों? कमरे के भीतर अंधेरा है, तो अंधेरा हो गया विशेषण। फिर कार का आगे का पहिया पंचर हो गया, तो आगे का पहिया, आगे शब्द क्या है यहाँ पर? विशेषण है। पलंग पर खाली जगह चादर बिछी है, तो यहाँ पर क्या आएगा? रंगीन।
फिर यह गाजर बहुत क्या है, ताजा है। अगला, रुबीना ने गुलाबी रंग का फ्राक पहन रखा है। गुलाबी रंग का, यहाँ पर देखो ये यहाँ पे शिफ्ट हो गया है, फ्राक पहना था, रुबीना ने गुलाबी रंग का फ्राक पहना था। तो ये था बच्चों आपका कार्यपत्रक 21। आगे बढ़ते हैं कार्यपत्रक 22। यहाँ पर बच्चों हम लिंग और वचन युक्त शब्दों की पहचान कर पाना सीखेंगे। लिंग यानी आपका पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग, और वचन का मतलब है कि वो एक वचन है या बहुवचन। देखो पहले प्रश्न में आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों को ढूंढकर अलग-अलग लिखना है। सबसे पहले है स्त्रीलिंग और फिर है पुल्लिंग। स्त्रीलिंग में देखो बच्चों कौन कौन है, टीना है बच्चों, माता है, इसके बाद यमुना है, इसके बाद चिड़िया है, और इसके बाद क्या है, देवी। ये कौन से शब्द है, स्त्रीलिंग, जिनसे स्त्री जाति का बोध होता है। फिर पुल्लिंग है, राम है, किताब है, बैल है, फिर भाई है, फिर गायक है, ठीक है, फिर आपका शेर है, फिर आपका जोगी है। ये कौन से शब्द है, पुल्लिंग शब्द है। आगे बढ़ते हैं, हमें एक वचन शब्दों का बहुवचन शब्दों के साथ मिलान करना है। कन्या का क्या हो जाएगा, कन्याएं, सड़क का सड़कें, पुस्तक का पुस्तकें, मैं का हम, और फूल का फूलों। अगला प्रश्न संख्या 3, खाली जगह में स्त्रीलिंग शब्द को भरिए। बच्चों पिता का स्त्रीलिंग क्या होगा, माता। भाई का क्या होगा, बहन। मोर का क्या होगा, मोरनी। फिर कवि का क्या होगा, कवयित्री। ठीक है, आगे निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन शब्द लिखिए। बच्चा, बच्चा का क्या होगा, बच्चे। महिला, महिला का क्या होगा, महिलाएं। खिलौना का क्या होगा, खिलौने। संतरा का क्या होगा, संतरे। घड़ी का क्या होगा, घड़िया। नदी का क्या होगा, नदिया। ठीक है, ये था आपका कार्यपत्रक 22। आगे बढ़ते हैं बच्चों, कार्यपत्रक 23। संदर्भ के अनुसार कहानी या कविता को आगे बढ़ा पाना। नीचे लिखी कहानी को 2 से 3 बार ध्यान से पढ़िए और कहानी में दी गई खाली जगह में निम्न शब्दों को भरिए। बॉक्स के अंदर जो ये शब्द दिए गए हैं इनको हमें इस कहानी में भरना है। तो घोड़े पर सवार एक यात्री ने एक गांव के समीप विश्राम करने के उद्देश्य से अपने घोड़े को रोका। ठीक है, वह स्वयं तो पेड़ की छाव, किसमें छो गया, पेड़ की छाव में आराम करने लगा तथा घोड़े को।
घोड़े को उसने चरने के लिए मैदान में छोड़ दिया। कहां पर छोड़ दिया? मैदान में। घोड़ा चरते चरते कुछ दूर निकल गया, जहां से कोई आदमी हाँक कर अपने साथ ले गया। कुछ समय पश्चात यात्री को अपने घोड़े की चोरी के विषय के बारे में, अपने घोड़े की चोरी के विषय के बारे में क्या लगा? पता लगा कि घोड़ा चोरी हो गया है। उसने इधर उधर नजर दौड़ाई। क्या करी? उसने इधर उधर नजर दौड़ाई। कुछ दूरी पर उसे डंडा पड़ा हुआ दिखाई दिया। उसने वह डंडा उठाया और गांव में पहुंचकर गांव में पहुंचकर जोर जोर से चिल्लाने लगा। ठीक है, जिसने जोर जोर से चिल्लाने लगा, जिसने भी मेरा घोड़ा चुराया है वह उसे तुरंत वापस लौटा दे। ठीक है, फिर एक अजनबी को एक अजनबी को गांव में इस प्रकार चिल्लाते देखकर चिल्लाते देखकर सभी लोग उसके पास क्या हो गए? एकत्रित हो गए। यात्री ने एक बार फिर चिल्लाते हुए कहा कि मैं चोर को अंतिम चेतावनी दे रहा हूं कि वह मेरा घोड़ा लौटा दे, नहीं तो मैं वही करूंगा जो पहले किया था। डर के मारे भयभीत चोर ने यात्री को उसका घोड़ा वापस लौटा दिया। यात्री अपने घोड़े को पाकर क्या हुआ? खुश हुआ। एकत्रित हुए लोग और चोर यात्री के पास आए और बोले, यह तो बताए कि आपने पहले क्या किया था। तो यात्री बोला, मैंने एक नया घोड़ा खरीद लिया था। यात्री ने मुस्कुराते हुए अपना उत्तर दिया। ठीक है, तो ये थी आपकी एक कविता। आगे बढ़ते हैं कार्यपत्रक 24, शुद्ध लेखन कर पाना। नीचे दिए गए शब्दों को शुद्ध करके लिखिए। देखो बच्चों, बाहर तो ये शुद्ध ही है बाहर। फिर शारीरिक, तो बच्चों ये भी शुद्ध दिया हुआ है शारीरिक। फिर अधीन, तो बच्चों अधीन में क्या होगा? आनी आएगा, अधीन आएगा। दिवाली, तो बच्चों दिवाली को क्या लिखेंगे हम? दीपावली। ठीक है, क्या लिखेंगे बच्चों? दीपावली। फिर है पत्नी, तो इसको कैसे लिखेंगे? प आधा त और बड़ी नी। फिर बीमारी, तो कौन सा ब आएगा? बड़ा, बड़ा बी, बीमारी। फिर चिन्ह, तो चिन्ह और ह के नीचे हलन लगा देंगे। फिर मिठाइयाँ, तो बच्चों मिठाइयाँ यहाँ पर सही ही दिया हुआ है। ठीक है।
आगे बच्चों, अशुद्धियां दो तरह से होती है, पहली शब्द संबंधी और दूसरी वाक्य रचना संबंधी। नीचे कुछ वाक्य दिए गए हैं, उन्हें आप शुद्ध करके लिखिए। देखो बच्चों, अशुद्ध वाक्य है बाहर से कोई को बुला दो, तो इसको हम कहेंगे कि बाहर से किसी को बुला दो, बाहर से किसी को बुला दो। ठीक है। अगला, वहां अनेकों लोग थे, तो वह कहेंगे वहां अनेक लोग थे, अनेकों की जगह क्या आ जाएगा? अनेक, वहां अनेक लोग थे। तीसरा, मेरे को तुम्हारे से कुछ कहना है, तो इसको कहेंगे कि मुझे, मुझे तुमसे कुछ कहना है, मुझे तुमसे कुछ कहना है। अगला, नाना जी खाना खा ले, तो नाना जी खाना खा लो, नाना जी खाना खा लो। अगला, लड़का पढ़ रहे हैं, तो उसे कहेंगे कि लड़के पढ़ रहे हैं, क्या कहेंगे? लड़के पढ़ रहे हैं। अगला, दिव्या को तीन भाई है, क्या कहेंगे? दिव्या के तीन भाई है, का की जगह के, दिव्या के तीन भाई है। अगला, विपुल खाना खाता खाता सो गया, तो हम कहेंगे विपुल खाना खाते खाते सो गया, विपुल खाना खाते खाते सो गया। अगला, तुम तुम्हारा काम करो, तुम कहेंगे कि तुम अपना काम करो, तुम अपना काम करो। अगला प्रश्न संख्या नौ, कृपया करके मेरी बात सुनिए, तो कृपया मेरी बात सुनिए, कृपया मेरी बात सुनिए। ठीक है। अगला, क्या आप दूध पी लिए हैं, तो क्या आपने दूध पी लिया है, क्या आपने दूध पी लिया है। ठीक है, ये था बच्चों आपका कार्यपत्रक 24। आगे बढ़ते हैं कार्यपत्रक 25।
गद्यांश अथवा पद्यांश को पढ़कर समझ के साथ उत्तर दे पाना, यानी यहाँ पर हमारे सामने जो गद्यांश दिया गया है उसको पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। गर्मियों के दिनों में एक चींटी बहुत प्यासी थी। कुछ देर चलने के बाद वह एक नदी के पास पहुंची। सामने पानी था, लेकिन वह सीधे नदी में नहीं जा सकती थी, इसलिए वह एक पत्थर पर चढ़ गई। जैसे ही उसने पानी पीने की कोशिश की, वह सीधी नदी में गिर गई। उसी नदी के किनारे एक पेड़ की टहनी पर एक कबूतर बैठा था। उसने चींटी को पानी में गिरते हुए देख लिया। उसने चींटी की मदद करने के लिए तेजी से पेड़ का एक पत्ता तोड़कर नदी में चींटी के पास फेंक दिया। चींटी उस पत्ते पर चढ़ गई। थोड़ी देर बाद पत्ता तैरता हुआ नदी के किनारे पहुंच गया। चींटी ने पत्ते पर से छलांग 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 लगाई और किनारे पर आकर उसने पेड़ पर बैठे कबूतर को क्या किया, धन्यवाद दिया। तो ये सामने आपके एक कविता दी हुई है। अब देखो, ऊपर लिखी गई कहानी के आधार पर प्रश्नों के क्या देने हैं, आपको उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है, कबूतर ने चींटी के लिए पत्ता फेंका, क्यों फेंका था? चींटी की मदद करने के लिए। दूसरा, डूबते को तिनके का सहारा से आप क्या समझते हैं? इसका मतलब है परेशानी में किसी की थोड़ी की भी मदद कर देना, किसी की भी परेशानी में थोड़ी मदद कर देना, तो इसका मुहावरा हो जाएगा डूबते को तिनका का सहारा। प्रश्न संख्या तीन, कबूतर के स्थान पर अगर आप होते तो चींटी की मदद कैसे करते? तो बच्चों हम लिखेंगे कि हम सीधे ही हम हम सीधे ही सीधे ही चींटी को हाथ से पकड़कर हाथ से पकड़कर नदी से बाहर निकाल देते, नदी से बाहर निकाल देते। ठीक है। अगला, क्या आपने कभी भी किसी की मदद की है? अपने शब्दों में लिखिए। तो आप कुछ भी लिख सकते हैं। समझ लीजिए मैं लिख रहा हूं, हाँ मैंने हाँ मैंने एक बार एक वृद्ध व्यक्ति को बाजार में बाजार में सड़क पार करने में मदद की थी, सड़क पार करने में मदद की थी। आप इधर कुछ भी लिख सकते हैं अपनी मर्जी के अनुसार जो आपने मदद की है। अगला प्रश्न संख्या पांच, नीचे दी गई स्थिति में आप क्या करेंगे स्कूल में भूकंप आने पर? ठीक है, तो हम क्या करेंगे, तो सभी साथियों के साथ।
सभी साथियों के साथ अध्यापक के निर्देशानुसार, अध्यापक के निर्देशानुसार, ठीक है, बाहर आ जाएंगे, बाहर आ जाएंगे। ठीक है, अगला, घर का पता भूलने पर, तो घर का पता अगर भूल जाते हैं तो कहूंगा आसपास, तो हम क्या करेंगे बच्चों, आसपास, आसपास किसी पुलिस थाने में जाकर, जाकर अपनी परेशानी बताएंगे। ठीक है, आगे घर में चोर घुसने पर तो हम क्या करेंगे, परिस्थिति के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार फोन से पुलिस थाने में सूचना देने की कोशिश करेंगे। पुलिस थाने में सूचना देने की कोशिश करेंगे। अगला, परीक्षा में प्रश्नों के उत्तर न आने पर, तो परीक्षा में प्रश्नों के उत्तर यदि नहीं आ रहे तो आप क्या करेंगे, तो कहेंगे थोड़ा सोचेंगे, थोड़ा सोचेंगे और फिर प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करेंगे। फिर प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करेंगे। ठीक है बच्चों, तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 21 से लेकर कार्यपत्रक 25 तक सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।